वन प्लस फोन का सिर्फ मेन कैमरे काम क्या है और यह जो बाकी दिख रहे है न भई सिरफ और सिरफ यूजलेस कैमरें का कोई फायदा नहीं है पैसा पर पात दोस्तों आज किस वीडियों हम कंपैरजन करेंगे मोटो जी 54 स्मार्टफोन को वन प्लस नोड सी ए थ्री लाइट स्मार्टफोन के साथ में और यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे दोनों स्मार्टफोन की डिस्पलेगी तो आपको बता दूगी मोटो के अंदर हमें 6.5 इंचिस की फुल HD प्लस IPS LCD डिस्पले दी गई है जो कि 120 हर्टथ के रिफ्रेश रेट को स्पोर्ट करती है और वहीं दूसरी तरह वन प्लस के अंदर हमें 6.7 तु इंचिस की फुल HD प्लस IPS LCD डिस्पले दी गई है जो कि 120 Hz के refresh rate को spot करती है यानि कि दोस्तों डिस्प्लेय आपर भाई content watching के साथ से ना दोनों smartphone के एकदम बढ़िया वाली है क्योंकि दोनों phones के अंदर हमें IPS panel मिल रहा भी अच्छी बात है बढ़िया content watching आपको करवा देगा और operating system के अगर हम बात करें तो moto का phone out of the box Android 13 के साथ में आता है जिसमें आपको सिरफ एक साल के Android अपडेट्स और तीन साल के security अपडेट्स मिलेंगे और ये smartphone near stock Android पर based है दूसरी तरफ OnePlus का phone भी out of the box Android 13 के साथ में आता है जिसमें आपको दो साल के Android अपडेट्स और तीन साल के security अपडेट्स मिलेंगे और ये smartphone OxygenOS 13.1 पर based है यानि कि दोस्तों कर आपको ज़्यादा Android के अपडेट्स चाहिए न भाई definitely आप OnePlus की तरफ ही ज़रूर से जाईए ये बड़ी अच्छी बात कही है और ये Moto वालों ने तो एक साल के Android अपडेट्स है के भाई कामे मुकादिया भाई भर भर के cost cutting करिया इन्होंने इस मामले में और chipset की अगर हम बात करें तो Moto के अंदर हमें Diamond City 7020 5G chipset दिया गया जो कि 6 nanometer technology पर based है वहीं दूसरी तरह OnePlus के अंदर हमें Snapdragon 695 5G chipset दिया गया जो कि 6 nanometer technology पर based है और आपको बता दो दोस्तों ये जो दोनों chipset है न भी day-to-day performance और gaming के मामले में एकदम बढ़िया है और दोस्तों अगर आप इन दोनों phones में किसी वाले कोई buy करना चाहते है न तो link मैंने नीचे description में दे दिया है वहाँ से जाकर आप इन्हें buy कर सकते हैं और अब बारी आते हैं भी back camera setup की तो moto के back में में dual camera का setup दिया गया है वहीं दूसरी तरह OnePlus के back में में triple camera का setup दिया गया है और सबसे पहले हम बात करेंगे moto की तो इस phone का main camera 50 megapixel का ultra wide plus macro plus depth camera है 8 megapixel का वहीं दूसरी तरह OnePlus phone का main camera है 108 megapixel का macro camera है 2 megapixel का और जो depth camera वो भी है 2 megapixel का और आपको बता दो दोस्तों दोनों फोन का main camera है बढ़िया फोटो आपकी click कर देगा उसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी लेकिन यार ज़रा OnePlus को देखना दो का macro दो का depth देगे काम मुका दिया और ये camera सिर्फ useless है ये ultra wide दे सकते हैं लेकिन पैसे बचाने के सक्कर में नहीं दिया इसलिए अगर आपको ultra wide camera भी चाहिए ना डेफिनेट याब moto की तरफ ही ज़रूर से जाईए और maximum video recording के अगर हम बात करें तो दोनों फॉन्स के back camera से आपको 1080 pixel तक ही video recording कर सकते हैं और अब बारी आते है भाई video stabilization की तो moto का phone OIS plus EIS technology को spot करता है वहीं दूसरी तरफ OnePlus का phone से इस technology को spot करता है दोस्तों अगर आपको बड़ी या stable video बनाने है न भाई तो moto की तरफ ही जरूर से जाईए और front camera की अगर हम बात करें तो दोनों फॉन्स के front में बे 16 megapixel का selfie camera दिया गया है बहुत selfie lover के साब से यहाँ पर दोनों smartphone बढ़िया है और maximum video recording आप दोनों फॉन्स के front camera से 1080 pixel तक ही कर सकते हैं बैटरी डिपार्टमेंट की अगर हम बात करें तो moto phone यहाँ पर 6000 mAh की बहुत बड़ी बैटरी के साथ में आता है जो कि 33W की fast charging को spot करता है वहीं दूसरी तरफ OnePlus phone के अंदर हमे 5000 mAh की बैटरी दी गई है जो कि 60W की fast charging को spot करती है decision दोस्तों आपको लेना है कि आपको बड़ी बैटरी अला स्मार्टफोन लेना है या आप ज़्यादा fast charging वाला और network connectivity की अगर हम बात करें तो दोनों phones यहाँ पर truly 5G connectivity के साथ में आते हैं और 3.5 mm jack हमें दोनों phones के अंदर दिया गया है और अगर हम बात करें स्पीकर्स की तो दोनों phones यहाँ पर stereo speakers के साथ में आते हैं और security के लिए में दोनों phones के अंदर side mounted fingerprint sensor प्लस face unlock भी देखने को मिल जाता है और अब last में हम बात करते हैं दोनों phones की pricing तो आपको बता दूगी Moto phone के 8 plus 128GB variant के approach pricing है 15,000 पे वहीं दूसरी तरह OnePlus phone के 8 plus 128GB variant की pricing है 20,000 पे और दोस्तों जो pricing है न वो offer के coding उपर नीचे होती रहती है तो इस चीज़ का अब ध्यान रखेगा और अगर में आपर अपना point of ए दोना भी इन दोनों smartphone के लिए तो देखिया अगर आपको budget है 15,000 पे तक का और उसमें अगर आपको overall एक दम बढ़िया smartphone चाहिए तब आप यहाँ पर definitely moto की तरफ ही जरूर से जाईए लेकिन वहीं दूसरी तरह दोस्तों अगर आपको OnePlus की brand value के साब से OnePlus का ही smartphone चाहिए तब आप यहाँ पर definitely OnePlus की तरफ ही जरूर से जाईए तो बस दोस्तों यही ते मेरे कुछ अनश्ट अपिनियंस इन दोनों smartphone के लिए